दोस्तो बिग बॉस OTT का आज ग्रैंड फनाले है जिसके बाद आपको पता चलेगा कि आखिर बिग बॉस 15 में कौन से कंटेस्टेंट आगे जाने वाले हैं इसके साथ यापको बता दे कि बिग बॉस OTT के पॉपिलर कंटेस्टेंट है शमिता शीटी और राकेश बापर जिनके बीच शुरू से ही एक दूसरे के लिए काफी प्यार चलगता है शो के दोरान धीरे-धीरे दोनों के बीच नजदी किया बढ़ती जा रही है इतना ही नहीं फैंस ने दोनों की जोड़ी का नाम शारा भी रुख दिया है वैसे कुछ दिनों से दोनों के बीच दूरी आने लगी थी और लड़ाई भी हो रही थी लेकिन हाल ही में सारे पर्ट और शमीता का ऐसा कपल है जो कि बाहर की दुनिया में भी काफी पसंद किया जा रहा है क्योंकि शमीता शेटी शुरू से ही राकेश को काफी पसंद करती है प्यार करती है लेकिन इसके बाद राकेश ने जस तरीके से अपनी प्यार का इज़हार किया है उसके बाद उनकी एक्स वाइफ रिदी डोग्रा का रियाक्शन भी सामने आ गया है जिया दोस्तों राकिश बापट की एक्स वाइफ है रिदी मा डोग्रा जिनका डिवॉर्स हो चुका है राकेश से अब जब बिग बॉस के घर में दोनों के बीच नजदीकियां बढ़ रही है रोमांस परवान चड़ रहा है तो ऐसे में एक्स वाइफ का रियाक्शन आना तो बनता है वैसा आपको बता थे कि राकेश बापट की एक्स वाइफ रिदी का जूर रियाक्शन है वो काफी पॉजिटिव है नेगेटिव नहीं एक इंटर्विव के दौरान राकेश बापट की वाइफ रिदी डोकरा ने बोला है कि मैं काफी खुश हूँ राकेश के लिए उन्हें चिलाना पसंद नहीं है वैस सिर्फ उन्हीं लोगों से बात करते हैं जिनके साथ वो कमफर्टेबल होते हैं या फिर जिन पर ट्रस करते हैं जियां दोस्तों रिदी डोकरा जो की राकेश बापच की एक्स वाइफ है उनका रियाक्शन आया है और शमीता और राकेश के रिष्टे को लेकर वो काफी खुश है उन्हें लगता है कि उन्हें रिष्टे में आगे बढ़ना चाहिए क्योंकि राकेश जिस तरीके से शो म में नजर आते हैं वैसे ही वो रियल लाइफ में भी हैं